हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 26 फरवरी 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज के जितने भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ के साथ। सबसे पहले एक डेटा क्लेम किया गया है नीति आयोग के द्वारा और नीति आयोग के सीईओ जो हैं उन्होंने कहा कि इस टाइम पे पावर्टी लेवल 5% से भी कम है। उन्होंने ऐसा क्यों कहा है तो इसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं। बेसिकली चार पांच पॉइंट्स इन्होंने मेंशन करे हैं, उन पॉइंट्स को हम लोग समझेंगे और इन पॉइंट्स के थ्रू एग्जैक्टली क्या शो करना चाहते हैं उसके बारे में बात करेंगे। हमने रिसेंटली पढ़ा कि लगभग 11-12 साल के बाद या 2011 के बाद हमने देखा कि household consumption expenditure survey 2022-23 release किया गया था। इसके बाद नीति आयोग के सीईओ जो है बीवीआर सुब्रमण्यम साहब, इन्होंने आ, कई सारी चीज़ें बताई कि कंजप्शन को लेकर जो ट्रेंड है उसको लेकर नीति आयोग क्या सोचता है। सबसे पहले बताया गया कि इनइक्वलिटी जो रूरल और अर्बन इंडिया के बीच में है वो कम हो रही है, पहला इनकी एक ऑब्जर्वेशन है। सेकंड जो है गिनी कोएफिशिएंट भी ड्रॉप हो रहा है। गिनी कोएफिशिएंट एक इकोनॉमिक टर्म है जो बेसिकली इनइक्वलिटी को मेजर करने के लिए यूज़ की जाती है। इसके बाद इन्होंने बताया कि रूरल इकोनॉमी वीक नहीं है, ग्रोथ जो है ब्रॉड बेस्ड है, जो लिमिटेड नहीं है कि भाई आप किसी एक पर्टिकुलर चीज़ तक आप उसको लिमिटेड करते हैं, वो ब्रॉड बेस्ड है। इसके अलावा देश के अंदर फूड स्पेंडिंग का जो शेयर है वो कम हुआ है। रिटेल इन्फ्लेशन जो है अभी भी ओवर स्टेटेड है। रिटेल इन्फ्लेशन डेफिनेटली कंसर्न ज़रूर है, बट इसका मतलब ये नहीं कि आ, अगर आप फूड प्राइसेस की बात करेंगे तो कहीं ना कहीं वो रिड्यूस हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पर सजेशन इन्होंने कहा कि लोअर वेटेज फूड का जो अगर आप देखें कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स के अंदर देखने को मिलेगा। ये एक्सपेक्ट करते हैं कि जीडीपी ग्रोथ कैलकुलेशन में इकोनॉमी में इसका इम्पैक्ट ज़रूर पड़ता है, लेकिन ओवरऑल इन्होंने एक ऑब्जर्वेशन इंडिकेशन करी कि जो house hold consumer expenditure survey जो रिसेंट टाइम में हुआ है ये भी इंडिकेट करता है कि देश के अंदर ओवरऑल जो पावर्टी लेवल है वो पाँच परसेंट से भी कम है। जो प्रॉपर पावर्टी आप जिसको बोलते हैं, धीरे धीरे पावर्टी लेवल जो वो श्रिंक हुआ। तो ये क्लेम कितना सही है कितना गलत ये तो डिबेट हो सकती है, लेकिन ये क्लेम किया गया नीति आयोग के सीईओ के द्वारा। नीति आयोग का सीधा सीधा मतलब होगा जो डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर के दायरे में आते हैं, जिसको लीड करते हैं प्राइम मिनिस्टर। इसके बाद सेकंड और बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप्स है, रिसेंट टाइम में उत्तराखंड स्टेट काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। पहला तो हमने ये पढ़ा था कि उत्तराखंड अगर हम बात करें यूसीसी लागू करने वाला पहला स्टेट बन गया। गोवा के अंदर लागू है लेकिन वो भारत का स्टेट बनने से पहले से ही वहाँ पर लागू है। तो उत्तराखंड में एक और बिल इंट्रोड्यूस किया गया है जिसका नाम है डैमेज रिकवरी बिल। सबसे पहले जब ये बिल वर्ड यूज़ होता है तो इसका मतलब ये होता है कि उसको असेंबली या पार्लियामेंट्री प्रोसीजर के थ्रू क्रॉस किया जाएगा और उसके बाद जो जब गवर्नर या फिर प्रेसिडेंट उस पर साइन कर देंगे तब वो एक्ट के अंदर चेंज हो जाएगा। फिर नोटिफिकेशन रिलीज़ किया जाता है कब इसको इम्प्लीमेंटेशन करना है। यहाँ पर ये डैमेज रिकवरी बिल क्या है? मान लेते हैं दंगा होता है, वॉयलेंस होता है और कोई व्यक्ति दंगे के अंदर, वॉयलेंस के अंदर इन्वॉल्व है, तब उसके अगेंस्ट या उसी से एक तरीके से प्रॉपर्टी, पब्लिक या प्राइवेट प्रॉपर्टी को जो डैमेज करेगा उसी से रिकवरी करने के बारे में ये बिल है। ये अभी वहाँ का बजट सेशन चलेगा और बजट सेशन के अंदर पब्लिक और प्राइवेट प्रॉपर्टी को कोई भी व्यक्ति अगर डैमेज करेगा तो उस आ, उसी से उसकी भरपाई करने के बारे में प्रोविज़न है। इस तरह की सिमिलर लॉ जो है उत्तर उत्तर प्रदेश और हरियाणा के अंदर भी है। आ, इसके अलावा इन्होंने बताया कि एक ट्राइब्यूनल होगा जिसको हेड किया जाएगा रिटायर्ड जज के द्वारा और जो अक्यूज्ड के अगेंस्ट चार्ज है उनको इन्वेस्टिगेशन करेगा। इसके अलावा डिटेल डिस्कशन इसमें होगा अफेक्टेड पार्टीज़ के थ्रू भी। इसके अलावा अभी आपने देखा होगा कि उत्तराखंड में हल्द्वानी के अंदर राइट्स हो गए थे, वॉयलेंस हो गई थी। उसके बाद कहीं ना कहीं बहुत सारे पुलिस पर्सनल भी इंजर्ड हुए। बाद में जो एक तरीके से इन्वॉल्व थे, एक्यूज थे, उनको अरेस्ट भी किया गया। सवाल दो है यहाँ पे। पहला, यहाँ पर अगर हम बात करें उत्तराखंड में गवर्नमेंट लैंड को कहीं ना कहीं एनरोचमेंट कर रखा था, उसका एक इशू था। इसके बाद अगर हम मेन जो कंसर्न यहाँ पर है, मान लेते हैं कोई व्यक्ति दंगे के अंदर इन्वॉल्व है और वो व्यक्ति के कई बार देखा जाता है कि उसके उसका मकान जो है वो डिमोलिश किया जाता है, वो मकान उसके फादर के नेम पर है या उसके भाई के नाम पर है। तो यहाँ पर सवाल ये होगा कि एक व्यक्ति अगर क्राइम करता है तो क्या उसकी लाइबिलिटी उसके पूरे परिवार पर जाएगी? ये सबसे बड़ा सवाल होगा जो कि डेफिनेटली एक सीरियस इशू है। एंटी एनरोचमेंट ड्राइव जो है इस टाइम पे उत्तराखंड के अंदर है। एंटी एनरोचमेंट ड्राइव का बहुत सिंपल सा मतलब है, कोई भी व्यक्ति, कोई भी संस्था, कोई भी चाहे धार्मिक हो, राजनीतिक हो, किसी भी तरह का इंस्टीट्यूशंस हो, अगर सरकारी ज़मीन पर अवैध कब्जा करता है तो सरकार उसको हटाने के लिए बाध्य है, हटा सकती है, उनका राइट है। और ये आ, केवल उत्तराखंड की बात नहीं है, देश के अलग-अलग हिस्सों में जो गवर्नमेंट लैंड को एक तरीके से एनरोचमेंट किया जाता है उसको हटाया जाना चाहिए और क्लियर करना चाहिए। कई बार हम देखते हैं कि रेलवे की प्रॉपर्टी के ऊपर भी अगर आप ओरिजिनली रेलवे प्लेटफॉर्म पर भी देखते हैं वहाँ पर भी एनरोचमेंट्स है और हर एक एनरोचमेंट को डिमोलिश करना, उसको एंटी एनरोचमेंट ड्राइव इंडिकेट करना, ये केवल स्टेट गवर्नमेंट की नहीं बल्कि यूनियन गवर्नमेंट की भी इक्वली रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसके बाद रिसेंट टाइम में हमने ये पढ़ा कि यूनाइटेड स्टेट और यूके कंटिन्यू रेड सी शिपिंग एरिया में जो हाउती रेबल एक तरीके से शिप पर अटैक कर रहे हैं, उसी कॉन्टेक्स्ट में हाउती को टारगेट कर रहे हैं। हाउती रेबल जो है बेसिकली यमन के अंदर लोकेट है और यमन के अंदर ये हाउती रेबल बेसिकली इस एरिया से जो शिप जा रहे हैं उन पर अटैक करते हैं। हाउती रेबल को बैक करता है ईरान। कई बार ये भी देखने को मिला कि इन्होंने ईरान की शिप को उड़ा दिया या उस पर ही अटैक कर दिया। आ, लेकिन अब क्या हो रहा है, यूएस और यूके इनके जॉइंट फोर्सेज यमन में कहीं ना कहीं अटैक करते हैं। और जब यूएस अटैक करता है ना, बड़ा इंटरेस्टिंग अटैक होते हैं यूएस के, ये जहाँ पर ये मिसाइल या वेपन रखते हैं उस एरिया को अटैक करते हैं। ये जनरली लोगों कम मारते हैं, लड़ने की ताकत आप ख़त्म कर दीजिए। वॉर का बहुत इंपॉर्टेंट रूल होता है, आप लीडरशिप को ख़त्म कर दीजिए, बिना लीडरशिप के या बिना एम्यूनेशन के जीत नहीं सकते। अगर आपने वर्ल्ड वॉर पढ़ा होगा या हिटलर के बारे में आपने पढ़ा होगा, हिटलर रशिया में जब गया था तो रशियन आर्मी की बहुत तगड़ी स्ट्रेटजी थी कि जो पीछे से रसद सामग्री होती है वो कहीं ना कहीं आ, कट कर दी गई थी। अगर अगर आप इंडिया में भी देखेंगे तो शायद हुमायूं के केस में ऐसा हुआ था कि बैक उनको सपोर्ट नहीं मिली थी, जिसकी वजह से हार गए थे। तो इस तरह की टैक्टिक्स और स्ट्रेटजी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अमेरिकन और ब्रिटेन फोर्स ने लगभग 18 जगह हाउती एरिया में टारगेट्स किया है और यहाँ पर ये टारगेट करते हैं ऐसी लोकेशन पर जो स्टोरेज फैसिलिटी का काम करते हैं। इनके drones, air defence system, radar, helicopters, इस तरह की चीज़ों पर ये अटैक करेंगे। इसके अलावा Australia, Bahrain, Denmark, Canada, Netherland, New Zealand, इन सब ने कहीं ना कहीं अनस्पेसिफाइड सपोर्ट इनको दिखाई कि भाई कोई दिक्कत नहीं, हम आपके साथ खड़े हैं। इसके अलावा हाउती ने अब तक 45 अटैक किए हैं। जनरली वो अटैक कर रहे हैं कहीं ना कहीं कमर्शियल और नेवल वेजल्स पर, जो ग्लोबल इकोनॉमी के लिए एक थ्रेट है, रीजनल सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी को कहीं ना कहीं वो चैलेंज कर रहे हैं। इसके अलावा यूनाइटेड स्टेट हेजिटेट नहीं करेगा, आने वाले टाइम में भी एक्शंस हम लेते रहेंगे, इस तरह की उन्होंने क्लेम किए हैं। और हाउती ने भी कहा कि हम इस तरह के अटैक से घबराते नहीं, आने वाले टाइम में हमारे अटैक्स भी कंटिन्यू जारी रहेंगे। तो यहाँ पर आ, ये रॉयल एयरफोर्स का टाइफन फाइटर जेट जेट है जो हाउती पर अटैक करने के लिए रेडी है। इस टाइम पे यूनाइटेड स्टेट काफ़ी सीरियस इस चीज़ को ले रहा है। उनका ये मानना है, एक तो ईरान के एक एंटी ही कह सकते हैं यूएस को, दूसरा इसराइल को बैक भी करता है, और तीसरा इंपॉर्टेंट है यूएस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या, ट्रेड। और अगर ट्रेड डिस्टर्बेंस होता है तो यूएस के लिए कहीं ना कहीं वो सीरियस कंसर्न। हालांकि इस एरिया से काफ़ी ट्रेड होता है जिसमें इंडिया का भी एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो अगर इस रूट ये रूट डिस्टर्ब होता है तो भारत पर भी उसका नेगेटिव इम्पैक्ट जो है वो देखने को मिलता है। इसके बाद आगे कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ को हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे, उसमें क्या सिग्निफिकेंट है, क्या उसकी रिलेवेंस, उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। मैं भी पेज नंबर थ्री को पढ़ रहा था और आपको पता होगा हिस्ट्री में जिस तरीके के सवाल UPSC आजकल पूछ रहा है, खासकर एंशिएंट हिस्ट्री के, तो उसको लेकर एक यहाँ पर न्यूज़ आई कि एक डिस्कवरी होती है कि जो चालुक्य किंगडम थी उसका जो एरिया है वो तेलंगाना के एरिया तक हो सकता है, क्योंकि तेलंगाना के अंदर अभी कुछ टेम्पल्स की डिस्कवरी करी गई है जो इंडिकेट करता है कि चालुक्य रेंज जो है या चालुक्य किंगडम बेसिकली तेलंगाना तक स्प्रेड था। यहाँ पर बताया गया कि मुदी मानिक्याम करके तेलंगाना में जगह है और कर्नाटका की जो बादामी है लगभग 500 किलोमीटर की डिस्टेंस है। तो अभी ये इंडिकेट करता है कि इस एरिया में टेम्पल्स का पाया जाना जो कृष्णा रिवर के आसपास आपको नज़र आएगा, तो ये इंडिकेट करता है कि क्या यहाँ पर एक कहीं ना कहीं इनकी प्रेजेंस थी, इस किंगडम की प्रेजेंस थी, यहाँ पर ये थ्राइविंग कम्युनिटी थी और हिंदू गॉड जो विष्णु और शिवा उनकी पूजा करते थे, तो उस कॉन्टेक्स्ट में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चालुक्य बादामी किंगडम जो है उसके बारे में न्यू इन्फॉर्मेशन ये इंडिकेट करती है और रिवर बैंक के आसपास टेम्पल्स का होना ये अपने आप में इंपॉर्टेंट है। बा, बादामी चालुक्य का जो टाइम पीरियड है वो फोर सॉरी फाइव फोर्टी थ्री से सेवन फिफ्टी एडी। ये ना UPSC ने अभी एक दो साल से जो मैचिंग में सवाल पूछे हैं एग्जैक्टली टाइम पीरियड पूछे जा रहे हैं किंगडम्स के कि एग्जैक्टली किस एरा तक ये था, किससे बिलोंग करते हैं। आई थिंक 2022 या 2023 में भी एक सवाल हुआ था। हर एक सवाल की बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है और जनरली आप देखेंगे जो किंगडम पूछता है वो साउथ इंडिया पर फोकस करता है, खासकर जो डेक्कन डेक्कन ट्रैप आप जिसको बोल सकते हैं। तो इसमें आर्कियोलॉजिकल और हेरिटेज पर्सपेक्टिव से बताया गया। इसके अलावा यहाँ पर रिलीजन के बेसिस पर ब्राह्मणिकल रिलीजन और बुद्धिज़्म और जैनिज़्म की सिग्निफिकेंट भी आपको देखने को मिलेगी। आप लोगों के लिए पहला सवाल है, जब हम एक रिवर के बारे में बात कर रहे हैं, कृष्णा रिवर के बारे में, कृष्णा रिवर की राइट हैंड साइड से और लेफ्ट हैंड साइड से आपको ट्रिब्यूटरीज मेंशन करनी है और ये भी मेंशन करना है कि कृष्णा रिवर किन किन स्टेट से होकर क्रॉस करती है, यानी ओरिजिन कहाँ पर है कृष्णा रिवर का और इसके बाद ये किन किन स्टेट से होकर ये क्रॉस करती है और एंड में जो है वो ओशियन के अंदर चली जाती है। ये आप ज़रूर नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद आगे बढ़ेंगे और कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ को हम लोग आइडेंटिफाई करेंगे, सिग्निफिकेंस क्या है उसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें आ, आ, आज इसी पेज पे अगर हम बात करें या इसी the Hindu के सेक्शन के अंदर, तो पेज नंबर सेवन पर आप आ जाइए।
सेवन पर अगर हम बात करें तो अभी एक इंजन जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था, इसरो का सी ई ट्वेंटी इंजन है जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, डिबेटेबल है और गगनयान मिशन से पहले इसकी सिग्निफिकेंट के बारे में काफ़ी डिस्कशन हो रहा है। ये सी ई ट्वेंटी का मायने क्या है? देखो, जितने भी हैवी सैटेलाइट्स होते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पर इन्होंने एक वर्ड मेंशन किया और यहाँ पर अगर हम बात करें एल वी एम थ्री जिसको बोला जाता है, पहले इसको G S L V M K three बोला जाता था। तो उसके लिए जब आप बड़े सैटेलाइट्स को लॉन्च करते हैं तो डेफिनेटली एक सॉलिड और पावरफुल इंजन की रिक्वायरमेंट चाहिए, है ना। आप जब क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी के बारे में पढ़ते हैं, जो बड़े और हैवी सैटेलाइट्स होते हैं जिसकी डिस्टेंस बहुत ज़्यादा कवर करनी होती है, तो उसके लिए सॉलिड टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट चाहिए। इसको बोला जाता है क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी। उसी पर रिसर्च जो है चल रहा था। जो हैवी सैटेलाइट होते हैं, जी एस एल वी जो होते हैं, उसमें जो फ्यूल की तीन स्टेज होती है, सॉलिड, लिक्विड और थर्ड होगी क्रायोजेनिक स्टेज। ये क्रायोजेनिक जो स्टेज है ये बहुत ही लो टेम्परेचर की है, जो कहीं ना कहीं सबसे चैलेंजिंग और सबसे डिफिकल्ट स्टेज में से एक है। इसी को लेकर भारत में रिसर्च हो रहे हैं और यहाँ पर ये बताया गया कि लो अर्थ ऑर्बिट पर जब आप हैवी व्हीकल को जब लेकर जाएंगे तब इसके सिग्निफिकेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। रॉकेट कैरी करेगा ह्यूमन स्पेस को, जो ह्यूमन रेटिंग को इंडिकेट करता है, और इसके इंश्योर करना कि कंपोनेंट फेलियर की जो घटना है वो रिड्यूस हो सके। इसके अलावा यहाँ पर टेस्टिंग किया गया और टेस्टिंग्स के अंदर ये पाया गया कि भाई ओवरऑल अगर हम बात करें सिग्निफिकेंट है कि आप जब गगनयान मिशन को लॉन्च कर रहे हैं तो उसमें काफ़ी चीज़ें इंडिया के लेवल पर हम लोग डेवलप कर पाएँ, ताकि एक तो जो एक कह सकते हैं फेलियर के जो चांसेस है वो काफ़ी रिड्यूस हो जाते हैं। सेकंड इम्पॉर्टेंट है कि जब आप स्पेस में इंडिजीनियस लेवल पर चीज़ें डेवलप करते हैं तो उसकी सक्सेस की पॉसिबिलिटी या एक कॉन्फिडेंस लेवल जो होता है एजेंसीज़ के अंदर वो भी अपने आप में इंटरेस्टिंग है। इसके बाद एडिटोरियल पार्ट पर बात करेंगे। दो बहुत छोटे से आर्टिकल है जिसके बारे में हमें पढ़ना है। रिसेंट में रायसीना डायलॉग काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा। रायसीना डायलॉग क्या है? हर साल फरवरी के अंदर मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर या विदेश मंत्रालय के द्वारा या organisation of research foundation O R F के द्वारा एक मीटिंग होती है जिसमें दुनिया भर के रिप्रेजेंटेटिव पार्टिसिपेट करते हैं। उसमें क्या डिस्कशन हुआ, ये डिस्कशन प्लेटफॉर्म है बेसिकली, तो उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया। एट द हाई टेबल करके टाइटल दिया गया है कि भाई बातचीत तो काफ़ी हुई है, लेकिन इसमें डाइवर्सिटी का कहीं ना कहीं कंसर्न रहा है कि डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा नहीं देखने को मिली। रायसीना डायलॉग के अंदर क्या प्रॉपर डाइवर्सिटी नहीं थी? डाइवर्सिटी किस चीज़ में भाई देखो, टॉपिक जो डिस्कशन के उसमें डाइवर्सिटी नहीं थी। सेकंड अगर हम बात करें फॉरेन पॉलिसी की, अगर हम बात कर रहे हैं ना कन्वर्सेशन में, तो जो फॉरेन डिग्नेटरीज इसके अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं उसके अंदर भी प्रॉपर डाइवर्सिटी नहीं थी। इसको लेकर कहीं ना कहीं कंसर्न है। तो नाइन्थ एडिशन था एनुअल रायसीना डायलॉग का, जिसको हमारे external affair minister S Jaishankar साहब ने कहा कि आज के टाइम पे भारत जो है ब्रिजिंग पावर है, यानी वेस्ट और ईस्ट को, साउथ और नॉर्थ को कहीं ना कहीं कनेक्ट कर करने वाला इम्पोर्टेंट कंट्री है। और इसके अलावा मल्टी वेक्टर पर हम काम करते हैं। इसके अलावा हमारा जो रोल है ना वो विश्व मित्र है, एज ए फ्रेंड की तरह है। इसके अलावा ये सारी चीज़ें तो है कि एम्बिशंस के बारे में बात करते हैं। इसके अलावा उन्होंने अलग अलग ग्लोबल इश्यूज़ के बारे में डिस्कस किए, आज के टाइम पे क्या इंपॉर्टेंट इश्यूज़ है, क्या चैलेंजेस है। ग्रीक प्राइम मिनिस्टर इंडिया के अंदर आए, उन्होंने इनॉग्रेशन किया, उन्होंने इम्पोर्टेंस के बारे में बात करी कि हमें कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट पर काम करना पड़ेगा, जैसे India Middle East Europe economic corridor है। जी ट्वेंटी की जब समिट हुई तब इस इकोनॉमिक कॉरिडोर के बारे में डिटेल से डिस्कस किया गया था कि कैसे इंडिया को आप मिडिल ईस्ट से यूरोप तक कनेक्ट कर सकते हैं। ग्लोबल गवर्नेंस पर बात करेगी, इनइक्वालिटी पर बात करेगी और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में रिफॉर्म करने की क्या रिक्वायरमेंट है उसके बारे में भी बात करेगी। India definitely global decision making में हाई टेबल पर है और आ, हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि आज के टाइम पे हम लोग एक प्लेयर हैं, प्लेइंग फील्ड नहीं है। इसके अलावा आ, इंडिया ने सक्सेसफुली जी ट्वेंटी को होस्ट किया, उसके बारे में डिस्कस किया, लेकिन उसकी वजह से अब हो क्या रहा है कि ब्राज़ील के अंदर ये जो 2024 की मीटिंग होनी जी ट्वेंटी की, तो बहुत सारे फॉरेन मिनिस्टर वहाँ पर पार्टिसिपेट करने गए हैं। कोई भी पी फाइव जो पांच परमानेंट मेंबर है उनसे कोई मेंबर नहीं था, जी सेवन का कोई मेंबर नहीं था, ब्रिक्स की जो टेन कंट्री मेंबर ग्रुप है उनसे भी कोई मेंबर जो है वो इस बार पार्टिसिपेट नहीं कर रहा था। इसके अलावा ये सब चीज़ें तो है, लेकिन बड़ी संख्या में सेंट्रल और ईस्टर्न यूरोपियन कंट्री जिनमें बाल्टिक नॉर्डिक फॉर्म है, इनके मिनिस्टर्स इंडिया के अंदर आए। न्यू डिप्लोमेटिक आउटरीच की अगर हम बात करते हैं तो ट्रेड एग्रीमेंट, इन्वेस्टमेंट, इन सब पर डेफिनेटली बात करी गई। कम्पिटिटिव और इकोनॉमिकल चीज़ों को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा डिस्कस किया गया। लेकिन आ, यूरोप के जो मिनिस्टर्स भारत में आए उनका एक बहुत क्लियर एजेंडा था कि वो ये चाहते थे कि इंडिया यूक्रेन के इशू को लेकर यूरोप को सपोर्ट करे, रशिया को डिच करे, रशिया से अपनी जो रिलेशन उसको थोड़ा सा कम करें। ये शायद पॉसिबल नहीं होगा आने वाले टाइम में भी। आ, अगर आप इस कन्वर्सेशन के अच्छे पार्ट्स के बारे में डिस्कस करें तो ग्लोबल कन्फ्लिक्ट्स के बारे में डिस्कस किया गया। यूरोपियन डिग्नेटरीज की हैवी प्रेजेंस जो है वो रशिया और यूक्रेन वॉर पर काफ़ी ज़्यादा फोकस था। मिलिट्री और नेवल स्ट्रेटजीज पर डिस्कस किया गया। चाइना के एग्रेशन को कैसे हैंडल किया जाए इन सब पर भी डिस्कस किया गया। लेकिन भारत के लिए कंसर्न ये था कि भाई ना तो रशिया ना चाइना इनवाइट किया गया था। साउथ ईस्ट एशिया से नए के बराबर प्रेजेंस थी। Latin America, even South Asia में आप नेपाल और भूटान को छोड़ दे तो उसकी प्रेजेंस नज़र नहीं आती। लार्जेस्ट प्रेजेंस आपको नज़र आ रही है यूरोपियन कंट्रीज़ की। तो इसमें एक तो जो डाइवर्सिटीज़ है वो प्रॉपर डिस्कशन नहीं हुई, दूसरा जो अगर आप टॉपिक भी डिस्कस करें तो वो कुछ कन्फ्लिक्ट पर आपको देखने को मिलेंगे, बाकी सब चीज़ों पर इनविजिबल सा नज़र आता है। तो हमें डेमोक्रेसी के इस पैनल में ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि डिबेट को भी वाइब्रेंट बनाना पड़ेगा ताकि फ्रीडम को लेकर डिस्कशन हो, civil society organisation, non governmental organisation, इन सब को लेकर भी डिस्कशन हो। आज के टाइम पे डेमोक्रेसी के सामने किस तरह के चैलेंजेस हैं, इसराइल और गाजा के वॉर को लेकर भी डिस्कस किया गया। इसके अलावा अगर हम बात करें, आ, हमारे फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि आज हम मेड इन इंडिया, ये जो रायसीना डायलॉग है मेड इन इंडिया है, जैसे ग्लोबल पब्लिक स्क्वायर एक प्लेटफॉर्म होता था, यानी ये प्लेटफॉर्म तो बहुत अच्छा है, इसमें डाउट नहीं है कि आप इसको ये नहीं कह सकते कि कोई प्लेटफॉर्म में दिक्कत है। प्लेटफॉर्म को और एक तरीके से इंडिकेट करना है कि हम इसको डाइवर्सिफाई कर पाएँ, इसमें डिस्कशन को डाइवर्सिफाई कर पाएँ और मेक श्योर करें कि इसमें जो पार्टिसिपेशन है उसको भी डाइवर्सिफाई कर पाए कि भाई केवल एक ग्रुप का, एक एरिया के लोग शामिल नहीं हो, इसमें हर एक कंट्री का पार्टिसिपेशन होना चाहिए। इवन रशिया और चाइना को भी इनवाइट करना चाहिए इस पूरे डिस्कशन प्लेटफॉर्म में। सेकंड टॉपिक है ए न्यू सक्सेस करके टाइटल दिया गया है, space is an area that necessitates expensive collaboration. Space एक ऐसा एरिया है जो बहुत महंगा भी है, तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम लोग कोलैबोरेशन करें एक दूसरे एजेंसीज़ के साथ। तो यहाँ पर मून के बारे में काफ़ी डिस्कस किया गया है और दुनिया भर में मून मिशन को लेकर डिस्कशन हो रहा है। सेकंड अगर हम बात करें स्पेस मिशन में कैसे कोलैबोरेशन को हम लोग बूस्टअप कर सकते हैं, उसके बारे में भी डिस्कस किया गया। मून लैंडिंग जो है वो कहीं ना कहीं पेस को पिकअप कर रही है हिस्ट्री में, और अगर हम बात करें ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीज़ और जो नोवल डेफिनेशंस की अगर हम बात करते हैं वो मिक्स ऑफ सक्सेस आपको नज़र आएगी। रिसेंट टाइम में हमने पढ़ा कि चंद्रयान थ्री ने कंफर्म किया कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने सॉफ्ट लैंडिंग करी है, जो कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी प्रोसेस जो इन्वॉल्व था उसको अंडरस्टैंड करता है। डेफिनेटली हमारी चॉइसेस को इम्प्रेसिव बनाता है स्पेस रिसर्च में, और आ, ये कहीं ना कहीं फाइट प्रोवाइड करता है एमर्जिंग कॉलोनियल शेडोज़ के बीच में। रिसेंटली अगर हम बात करते हैं तो रूसा सॉरी रशिया, रशिया का एक मिशन था लूना 25, जो रोस्कोस्मोस जो इनकी स्पेस एजेंसी है उसके फेलियर से रशिया ने क्या चीज़ क्या चीज़ सीखी, क्या उसमें गलत हुआ, क्या उसमें दिक्कतें आई, तो डेफिनेटली इसको लेकर भी एक फेलियर भी काफ़ी चीज़ें सिखाता। तो यहाँ पर रशिया के मिशन के बारे में भी डिस्कस किया गया। डेफिनेटली हर एक स्पेस एजेंसी की रेपुटेशन दावों पर होती है जब आप एक बड़े मिशंस को इंडिकेट करते हैं। अभी फरवरी 22 को ना यूएस बेस्ड एक इनोवेटिव मशीन आईएम करके एक प्राइवेट कंपनी है, इन्होंने सॉफ्ट लैंडिंग कराया रोबोटिक क्राफ्ट को मून पर, और ये सक्सेस जो है बहुत सारी सर्विसेज के लिए यूएस के अंदर भी एक क्रूशियल सपोर्ट इंडिकेट करता है कि भाई नासा भी इनको सपोर्ट करता है कि आने वाले टाइम में अगर नासा के फेमस मिशन होने हैं तो आईएम केस को वो बहुत सपोर्टिव लेता है। इसके अलावा आईएम का जो आईएम ने जो लॉन्च किया था ओडेसिस लैंडर को मून पर, ये नासा का जो commercial lunar payload service programme है जिसको सीएलपीएस प्रोग्राम बोला जाता है, उसके थ्रू एक इम्पोर्टेंट फंडिंग इंस्ट्रूमेंट का यूज़ करता था कि कमर्शियल मिशंस को वो आने वाले टाइम में अगर आप कोई बड़ा मिशन लॉन्च करना है तो उसके लिए उसके पास रिसोर्सेज हो, डेटा हो, आ, या कह सकते हैं कि उसके पास आ, उसके बारे में प्रीवियस एक्सपीरियंस हो। तो आईएम इंजीनियर्स ने, हालांकि इसमें भी काफ़ी दिक्कत आई थी, ग्लिच देखने को मिला, हालांकि आईएम इंजीनियर ने क्विकली उसको रिजोल्व करने की कोशिश करी और बाद में कहा गया कि ये इंस्ट्रूमेंट ऑन बोर्ड है। आफ्टर हॉट फिक्स इन्होंने कहा कि सॉफ्ट लैंड इन्होंने किया, हालांकि कंफर्मेशन को लेकर अभी भी uh, कहीं ना कहीं कंफर्म नहीं है। अगर आप इस सक्सेस स्टोरी को टेस्टिफाई करते हैं तो सीएलपीसी प्रोग्राम अगर हम बात करें नासा का, जो हेल्प कर सकता है आने वाले टाइम में उसके फ्यूचर मिशन में। नासा ने कहा कि ये जो मिशन है उनको इंटरेस्टिंग लैंडिंग साइट प्रोवाइड करता है। 2020 तक अगर हम बात करें, 14 ऐसी कंपनी है जो जिन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया है मिशंस को लेकर, जिसकी पर साइज होगा 2.6 बिलियन डॉलर। तो इसका मतलब ये होगा कि क्रिटिकल रिस्पॉन्सिबिलिटी हर एक कंट्री के पास होगी। यूनाइटेड स्टेट की डेफिनेटली स्पेस एजेंसी के पास पैसा है, फंडिंग है, तो उसको एक ए ज़रूर देता है। और एमआई की सक्सेस जो है यूएस के स्पेस प्रोग्राम में आ, इसकी सक्सेस को भी कहीं ना कहीं बूस्टअप करेंगे। रिसेंट में भारत सरकार की तरफ से भी आ, जो हमारा एक तरीके से नेशनल स्पेस प्रोग्राम है उसमें 100% ऑटोमेटिक रूट से फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को अप्रूवल दिया गया। इसका मतलब ये होगा कि आ, भारत में भी स्पेस इंडस्ट्री के अंदर एक, एक तरीके से कह सकते हैं कि इन्वेन सॉरी इन्वेस्टमेंट होगी, जिसके थ्रू इसरो के ऊपर जो एक एक्स्ट्रा बर्डन है वो रिड्यूस होगा, हेल्थी कंपटीशन होगा स्टार्टअप्स के बीच में। और स्पेस एक ऐसा एरिया है ना जिसके अंदर हमें एक्सपेंसिव मिशन जो होंगे उसमें कोलैबोरेशन करना ही पड़ेगा और ये हर एक नेशंस के लिए इम्पोर्टेंट है। और आ, एक नेशन के अंदर भी और एक नेशन टू नेशन कोलैबोरेशन दोनों ही बहुत ज़्यादा रेलेवेंट और इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं। इसलिए स्पेस मिशन एक ऐसा सेक्टर है जिसमें आ, कोई ईगो नहीं होता। फॉर एग्जांपल रशिया और यूएस का भले ही कितना ही प्रोटेस्ट हो, लेकिन कई सारे स्पेस मिशन में अभी भी रशिया और यूएसए जो है एक साथ काम करते हैं। तो डिफरेंसेस होते हैं, डिफरेंसेस के बीच में भी स्पेस मिशन में कोलैबोरेशन आपको नज़र आएंगे। इसके बाद टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में दो छोटे छोटे टॉपिक है। पहला, सरोगेसी रूल्स को मॉडिफाई क्यों किया गया है, तो इसके बारे में बताया गया। रिसेंट टाइम में सुरोगेसी या कह सकते हैं कि आप रेंटेड वोम जिसको बोलते हैं, किराए की कोख हिंदी में एक वर्ड यूज़ होता है। यूनियन गवर्नमेंट ने 21 फरवरी को जो है मॉडिफाई किया सरोगेसी रेगुलेशन रूल 2022 के अंदर, जिसमें परमिट किया गया कपल्स को कि वो डोनर एग्स का या डोनर स्पर्म को यूज़ कर सकते हैं एज ए सरोगेसी, जो एक बड़ा रिलीफ है उन कपल्स के लिए जो कहीं ना कहीं मेडिकल कॉम्प्लिकेशंस फेस कर रहे हैं। ये डिसीजन क्यों लिया गया, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। 2023 में अमेंडमेंट किया गया था। पिछली बार सुप्रीम कोर्ट में एक महिला ने चैलेंज किया कि वो सफ़र कर रही है मेयर रोकिटेंस्की क्यूस्टर हाउजर सिंड्रोम, जिसको M R K H syndrome बोला जाता है। मेडिकल बोर्ड के अकॉर्डिंग इसका सीधा मतलब ये होता है कि एक महिला जब एग्स को प्रोड्यूस नहीं कर कर पाती है, जिसमें ओवरीज के एब्सेंट की वजह से या यूट्रस में, तो उसकी वजह से कहीं ना कहीं सिंड्रोम होता है और उस कॉन्टेक्स्ट में सरोगेसी की हेल्प ली जाती है। इसके अलावा रेगुलेटरी चेंजेस ये इंडिकेट करते हैं कि भाई ये अप्लीकेबल नहीं होंगे सिंगल वुमेन पर, और स्पेसिफाई करते हैं विडो और डाइवर्सी को जो अंडरगोइंग सरोगेसी के अंदर है तो उसको सेल्फ एग और डोनर स्पर्म को ही यूज़ करना पड़ेगा। इस तरह का इसमें प्रोविज़न है। सरोगेसी एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत ज़्यादा डिबेटेबल रहा है, जिसको लेकर रेगुलेशन भी किया गया है और जो रेगुलेशन किया गया उसको भी चैलेंजेस जो है वो किया गया इस पूरे सिनेरियो में। I M E C यानी India Middle East European Economic Corridor आप जिसको बोलते हैं, इसकी सिग्निफिकेंट इंडिया के लिए कितनी है उसी के बारे में फिर से यहाँ पर डिस्कस किया गया। रेड सी के अंदर अगर हम बात करें, हमने पढ़ा कि रेड सी एक स्ट्रेटजिक इंपॉर्टेंस का एरिया है। बाब अल मंदाब पोर्ट हमें देखने को मिलती है यमन और जिबूती के बीच में। अगर आप इस पोर्ट को देखेंगे तो ये पोर्ट जो है वो यहाँ पर आपको नज़र आएगी इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर, यहाँ पर बाब अल मंदाब स्ट्रेट जल संधि। इसके अलावा इंडिया का जो ट्रेड है यूरोपियन और नॉर्थ अफ्रीकन कंट्रीज से, वो बहुत हद तक रेड सी रूट्स के थ्रू ही जाता है। हम लोग 24% एक्सपोर्ट और 14% इंपोर्ट इसी रूट से करते हैं, है ना। India Middle East European Economic Corridor जो है लॉन्च किया गया था 2023 में, जिसका सिग्निफिकेंट इसलिए माना जाता है कि इसकी वजह से भारत की यूरोप के अंदर जो जर्नी होती है उसका टाइमिंग भी कटे कम होगा और ओवरऑल किसी भी अगर आप प्रोजेक्ट के बारे में बात करते हैं तो उससे ट्रांजिट कॉस्ट भी कहीं ना कहीं कम होगी, यानी इसमें केवल जर्नी ही रिड्यूस नहीं होने वाली है बल्कि ट्रांजिट कॉस्ट भी कम होगी, इसलिए इसकी सिग्निफिकेंट जो है वो ज़्यादा है।
इसके बाद वर्ल्ड अफेयर में दुनिया भर में एग्जैक्टली क्या चल रहा है तो उसके बारे में डिस्कस किया गया। तो सबसे पहले तो यहाँ पर अगर आपको याद हो अर्जेंटीना के जो नए प्रेसिडेंट बने थे वो यूनिक प्रेसिडेंट हैं जेवियर माइले। ये माना जाता है कि इकोनॉमी में एक तरीके से रिसर्च करने वाले या एक तरीके से यूनिक डिसीजन लेने वाले प्रेसिडेंट हैं। तो उन्होंने एक स्टेटमेंट दी कि मेक अर्जेंटीना ग्रेट अगेन। आपको याद होगा डोनाल्ड ट्रंप की स्टेटमेंट होती थी कि मेक यूएसए ग्रेट अगेन, तो उसी तरीके का इनका एक नारा है। इसके अलावा बेलारूस के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं लेकिन कोई ओपोजिशन उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। बेलारूस को वो कंट्री माना जाता है जिसको लास्ट डेमोक्रेटेड इलेक्टेड तानाशाह की तरह माना जाता है कि ये डिक्टेटर है लास्ट कह सकते हैं यूरोपियन कंट्री में। बेलारूस की ज्योग्राफिकल लोकेशन यूनिक है, यूक्रेन के नॉर्थ में है, पोलैंड है, लिथुआनिया, लाटविया और रशिया। रशिया का लेफ्ट हैंड अलाइज आप इसको बोल सकते हैं क्योंकि कई बार हम देखते हैं कि रशियन वेपन या मिसाइल्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा The Hindu में आज क्योंकि बिजनेस सेक्शन वाला पार्ट नहीं आया है तो छोटी-छोटी न्यूज़ आपको वर्ल्ड अफेयर में देखने को मिलेगी। जैसे यहाँ पर वेस्टर्न अफ्रीकन ब्लॉक है जिन्होंने गिनी और माली ये जो कंट्रीज है इन पर सैंक्शन लगाए थे। सैंक्शन क्यों लगाए थे? क्योंकि मिलिट्री रूल था, तो उन सेक्शन सैंक्शंस को हटाया गया है। नाइजर और गिनी और माई, माई, आ, माली के ऊपर जो सैंक्शन लगे थे उसको हटाया गया है। ये वाली जो बेल्ट है ना, 2023 में UPSC ने सवाल पूछा था, सक्सेसफुल मिलिट्री कूप्स यहाँ पर हुआ था। इसके अलावा यहाँ पर मिलिट्री प्रेजेंस है, टेरर आउटफिट की भी प्रेजेंस है और सिविल वॉर जैसी सिचुएशंस भी आपको नज़र आएगी इस पूरे ब्लॉक के अंदर। ठीक है, तो आज के the Hindu newspaper analysis में इतना ही। और इकोनॉमी वाले पेज के बारे में बताना भूल गए हैं। इकोनॉमी वाला जो पेज है वो मंडे को रिव्यू आता है, बिजनेस रिव्यू, यानी उसमें प्रॉपर डिस्कशन नहीं, नहीं होता या कोई न्यूज़ ऐसी नहीं आती जो डिस्कशन के लायक हो। ठीक है, तो फिलहाल the Hindu newspaper analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।